मुर्गी देखिए मेरे ख्याल से इसको अंडा आ रहा है अंडा देने वाली है डर लग रहा है कहीं मुझे भोग ना देए कल्ले को या आंख में भूग देंगी तो मुश्किल हो जाएगा तो वट यह देखो प्यार से आकर पास में बैट गई है क्या करेगी ओ भाई हो इसको फाइनली यह कुर्सी सेलेक्ट कर ली है इसके उपर बाइटकर अंडा देने वाली है यह अभी कल पर सुम्भी यहां पर दी आंडा बट मैं सोयवा दिखा हो ना इसको थोड़ा से प्यार आ गया है लगता है इसको इसलिए मुझे डिश्टब करकर उठाकर फिर यहा इसके यहां पर देखो इतने सारे अंडे है कितने एक बार गिनिये चार और चार आट नो दस दस अंडे हो गए वह आपरे दस अंडे है हम इंक्यूबिटर के अंदर कुछ इंडे दाले हैं दोस्त अभी अंडों के अंदर चूजए किस तरह से देखना है यह सिखा देता में आपको चलो चलते हैं इंक्यूबिटर के पास तो सब को अंडों के अंदर चूजे देखने के लिए आपको एक मोबाइल जरूरत पड़ता है तो एक मोबाइल ले लिए हम जिसकी टॉच आउन कर लिए यहां पर देखिए ऑन करें के बाद आपको एक एक अंडा लेना है इस तरह से लेकर यह टॉच के ऊपर रख दीजे जैसे आपको लाइनिंग्स दिखाई दे रही है लाल जैसे की तागों के जैसा लाल तागों के जैसे खून के चारे नजर आ रहे है यह चूजा बन रहा है दोस्त आप पर देखो लाल लाइनिंग्स दिखाई देंगे आप को तागूं के जैसे लाल तागूं के जैसे तो यह एक चूजा बन रहा है तो मैं इसको रख देता हूँ इदर सप्रेट जो चूजे नहीं बन रहा है वो भी मेरे पास थोड़े अंडे है वो दिखा देता हूँ देखू एक बार आपको अहां पर देखो चूजा बिल्कुल बन रहा है इसमें आहिक पर काला सा हो गया थोड़ा सा तो यहां पर लाल लानिंग्स कहीं नजर आ रहे हैं आको इसके अंदर चूजा नहीं बन रहा है दो सब्सक्राइब पतला सा नहीं तो घुमाते जाएए धीरे से लाल लाइनिंग कहीं पर भी नजर नहीं आ रहे है आपको तो इसमें से भी चूजा नहीं बन रहा है लास्ट और इक अंड़ा भी दिखा जाता हूं मैं आपको जिसमें नहीं बन रहा है तो यह देखो इसमें भी नहीं बन रहा ह तो लास्ट ये अंडा दिखा दिया हूँ, तीन अंडे दिखाया हूँ मैं आपको, जिसमें चूजे नहीं बन रहे हैं, अभी चूजे 35 अंडों को देख लेते हैं, तो अभी ये वाला अंडा ले लिया हूँ, देखिए, इसमें लाल वाले लाइनिंग्स नजर आ रहे हैं आ जड़ा कर देखिए आप जैसे लाल लाइनिंग्स दिखाई दे रहे हैं, ये चूजा बन रहा है दोस्त, ब्लाइक डॉट्स आहें देखिए, थोड़ा सा गुमाते रहे तो आपको वो डॉट्स हिल रहे हैं, जैसे लिवरा आंडा दिखिए तो लाल लाइनिंग्स दिखाई दे रही है चलो इसको रख देता हूँ एक हो गया है अभी दूसरा ले लेता हूँ मैं ये वाले को घुमाई ये अंडे को फोड़ा सा घुमाई के बाद आपको इदर लाइनिंग्स नजर आ रहे है दोस्ते वाइल की टॉच भी थोड़ा सा डिस्टब कर रही है आपको ये देखो ब्लाक डॉट नजर आ रहा है नीचे साइड पे देखो जैसे मैं अंडे को हिला रहा हूँ ब्लाक डॉट नजर आ रहा है और उसके उपर से लाल लाइनिंग्स है और भी थोड़ा जूम करके दिखा दे रहा हूं मैं आपको यह देखो दो हो गया है अभी तिसरा ले लेता हूं मैं अंडा तिसरा लेकर आपको तीसरा वाला भी दिखा देता हूं यह वाला देखिए तीसरा इसमें और भी अच्छा दिखाई दे रहा है यहां पर देखो ब्लैक वाला डॉट नजर आएगा उसके बाजियों से उसको लगकर लाल लाइनिंग्स नजर आएंगी यह चूजा बन रहा है दोस्त तो कैंडलिंग इस तरह से करना है मिनिमम चार दिन के बाद अब इंक्यूबिटर में दा लेके बाद कैंडलिंग शूरू कर सकते हो मेरे भाई चार दिन से पहले मत करिए कि उतना साफ नजर नहीं आएगा आप साथ दिन या दस दिन तलग भी आप करोगे दस दिन के बाद भी तो और भी बेटर नजर आएंगे मेरे भाई तो कैंडलिंग चूरू अंडों के अंडर चूसे किस तरह से देखना है मैं आपको सिखा दिया हूँ अभी ओ भाई मुझे मुर्गी की जूं यह जैसा लगता है यहां पर देखो यह मुर्गी को फेस के उपर थोड़ा सा मैं जूम करके दिखा दता हूँ उपर से एक भाग रही है बारिक रहेंगी मेरे भाई वीडियो की clarity बढ़ा ही है नहीं दिखेगी आपको एकदम बारिक रहेगी अपनको आखों से देखने में भी नहीं दिखेगी तो अभी मैं वीडियो जूम कर रहा हूँ तो आपको light दिखाई देगी उतनी बारिक रहेगी वो तो ये वाली मुर्गी को मुझे दिखाई दे रहे सिर के उपर जो चोंच के उपर कलगी के उपर देखे आप पहचान सकते हो अराम से और ये वाली मुर्गी को भाई जूंका इलाज करना पड़ेगा हमें जूंका स्प्रे करना पड़ेगा ये वाली मुर्गी को भी चक कर रहा हूँ है ये वाला मुर्गा देखे इस पे बहुत ज्यादा है दोस्त है तो ये आख्यां बंद भी कर रहा है थोड़ा से CIDI ये इसको यहां पर देखो आंक्यों उपर देखो एक भाग रिये जूम कर रहा हूँ में आंक्यों पर एग्जक्टा आंक्यों पर देखे कैसे भाग रिये हो तो अभी इसका इलाज करना हमें बहुत ज़रूरी है ये मुर्गी के उपर भी है यार यहाँ पर देखो गर्दन के उपर white color का है ना यह दिख रहे है black color के नीचे side आ रहे है गर्दन के उपर से तो यह खून पी लेंगे दोस्त यह मुर्यों का यह जो बहुत डेंजर होती है इनके वो जैसे mortality भी हो सकती है मुर्यों की तो अभी हम क्या करेंगे देने के लिए एक त्राय रख दिये हम अंदर दो मुर्यों का competition चल रहा है यहाँ पर एक मुर्गी white color की है और इधर इधर साइड देखो यह वाली मेरी favorite मेरे business starting की first वाली मुर्गी है वो एकदम perfect है तो अभी हम एक मुर्गी 40 चूजों के पास भी आ गए कितने perfect है सारे के सारे must है बड़े भी हो गए तो देखो इसमें से एक की भी mortality रही है मेरे भाई कुछ दिन पहले हम यह मुर्गी को खुड़े छुड़ाने के लिए इसमें दा ले थे जानी में अभी आज थोड़े को बाहर छोड़ते पुराने वाले नए मुर्गी को नहीं छोड़ते नए चार मुर्गी आप लाए तो चार मुर्गी आप दो दिन या तीन निन उनको आदत होने देंगे क्योंकि भाग जाएंगे बाहर तो कुट्टे बिली और आप पकड़के खालेंगे उनको फीनिया कर दो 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 अपने उपराने कि खोलते हैं दोस्क इधर फट्टर रख दे रहा हूं दो मुर्गी चले गए हैं साथ आठ जिर्था फट्टीइंडर धानेत ग्यारा ग्यारा थे्रह घाण 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 और इस है अंदर. 21 एक अंदर है दिखिए, 22, टोटल 22 है, तो यहां पर आ गए है यह सारे, यहां पर खाने लग रहे हैं. अभी एक बार हम अंडे देखते हैं दोस्त, अंडे देखो कितने हैं, दो दिन से हम अंडों को निकाले नहीं हैं, इसलिए काफी जमा हो गया है. एक बार गिनेंगे, चार, चार, आठ, नो, दस, ग्यारा, ग्यारा अंडे, देखते हैं, आज कितने होंगे, वो ग्यारा पंदा होंगे, या बीस होंगे, आपको नजर आएगा शाम तक, अभी तो ग्यारा आएगा, इसको खाने के लिए मकई, साबित मकई दे दिये, दोस् आजाएगे, चलिए दर इंक्यूबेटर में भी काफी अंडे हैं, दोस्त, इंको भी घुमा लेते हैं, एक बार, इवनिंग का टाइम है, तो देखें, अंडे कितने निकले, देखते हैं, अपन, इस चार, चार, आठ, और चार, कितने होंगे, बारा, तेरा, चोदा, पंद झाँ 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 Kur अनुड़एब.